Action!
Hello guys welcome back to my channel S F YouTuber मैं आपका होस्ट एंड दोस्त रोनी शो एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। शो नंबर further delay let get started.
So enjoy it.
इस नए साल में मोटो ने अपना budget smartphone Moto G seventy one launch कर दिया एंड रियलमी ने अपना रियलमी नाइन आई भी लॉन्च कर दिया है। एंड रेडमी का नोट 11 सीरीज भी आ रहा है एंड इन्फिनिक्स का स्मार्टफोन भी 5G smartphone भी आ रहा है। तो सैमसंग पीछे कैसे रहेगा? तो सैमसंग का जो बजट में फ़ोन होता है SAMSUNG Galaxy M thirty two five G का सक्सेसर अब आ रहा है, Samsung Galaxy M thirty three five G अब, अब आ रहा है। एंड ये फ़ोन कुछ दिन पहले Samsung Galaxy A thirty three and A fifty three के साथ Samsung Galaxy M thirty three भी बी आई एस पे लिस्ट हो गया था। एंड India में सैमसंग का नोएडा में जो फैक्ट्री है वहाँ पे Samsung Galaxy M thirty three five G का मार्च प्रोडक्शन शुरू हो गया है। एंड लीक्स के मुताबिक ये फ़ोन फरवरी के अंदर लॉन्च होगा। एंड जो लीक्स आ रहा है उसके मुताबिक ये फ़ोन फरवरी के लास्ट टेन डेज़ के अंदर ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च होगी। एंड लीक्स के मुताबिक इस फ़ोन में क्या क्या स्पेसिफिकेशन हो गए तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। 6.5 inch super AMOLED 120 hertz full H D plus display होगा एंड पाँच होल होगा या फिर वाटर ड्रॉप नॉच होगा, ये अभी कंफर्म नहीं है। तो मेरे हिसाब से आपको पाँच होल के display देखने को मिलेगा। एंड रियर साइड पे आपको triple camera का सेटअप होगा। पहले बोला था क्वाड कैमरा, बट अभी जो लीक्स आ रहा है उससे मुताबिक ये triple camera का सेटअप के साथ आएगा। And in display fingerprint scanner होगा एंड पीछे पॉलीकार्बोनेट होगा एंड पीछे सैमसंग का ब्रांडिंग होगा। एंड दिखने में Samsung Galaxy M thirty two five G की तरह ही दिखने में होगा, मतलब दिखने में ठीक ठाक होगा। इसमें सैमसंग का खुद का चिपसेट exynos 1200 का चिपसेट इसमें आएगा। अगर आप exynos 1200 चिपसेट को आप कंपेयर करेंगे तो डायमेंसिटी का 920 या स्नैपड्रैगन का सेवन सेवन एट जी से थोड़ा कम है, क्योंकि सैमसंग का exynos 1200 का एंटूटू स्कोर आता है साढ़े चार लाख से पाँच लाख के अंदर इसका एंटूटू स्कोर आता है। मतलब आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे देगी, कोई उसमें कोई भी इशू नहीं आएगा। एंड इसमें माली का जी सिक्सटी एट गेमिंग ग्राफिक्स है, मतलब हाई लेवल का गेम इसमें ईजिली खेल पाएंगे, कोई भी इशू भी नहीं आएगा। एंड फाइव एन एम पे बेस्ट है तो आपको तगड़ी बैटरी एफिशिएंसी दे देगी। मतलब ये सैमसंग का जो exynos 1200 चिपसेट है ना, आपको निराशा नहीं करेगा, ये आपको अच्छी परफॉर्मेंस दे देगी, इसमें कोई भी इशू नहीं आएगा। आउट ऑफ द बॉक्स आपको एंड्रॉइड 12 के साथ आपको देखने को मिलेगा। एंड सैमसंग का खुद का U I one U I four dot zero पे ऊपर ये आउट ऑफ द बॉक्स आएगा। तो अगर वन यू आई के बारे में बताऊंगा तो इसमें कोई ब्लू टेयर्स नहीं होता, कोई एड्स नहीं होता, कोई बग्स भी नहीं रहता, मतलब आपको एक क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड जैसा आपको फील मिलेगा। मतलब आपका एंड्रॉइड का जो एक्सपीरियंस होगा ना वो भी बहुत ही अच्छा होगा।
तो मैंने पीछे पिछले वीडियो पे बताया था कि क्वाड कैमरा का सेटअप पर आएगा, बट अभी जो लीक्स आ रहा है उसके मुताबिक ए triple camera का सेटअप के साथ आएगा। एंड पीछे आपको 64 प्लस 12 प्लस 5 एमबी का triple camera का सेटअप मिलेगा। जो 64 एमबी का मेन सेंसर होगा उसका अपर्चर होगा एफ वन पॉइंट एट, और जो 12 एमबी का एक अल्ट्रा वाइड सेंसर होगा एंड 5 एमबी का एक डेप्थ या फिर मैक्रो के लिए होगा, वो अभी कंफर्म नहीं है कि क्या होगा। एंड अगर आप फ़ोन में आओगे तो फ़ोन में आपको थर्टी टू एमबी का एक सेल्फी शूटर मिल जाएगा जिसका अपर्चर होगा F two dot two. And आप बैक से फोर के पैनोरामा बुक एच सब कर लोगे एंड फोन से भी आप फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग कर लोगे। एंड मेरे हिसाब से कैमरा भी Samsung Galaxy M thirty three five G का तगड़ी होने वाला है। 6000 mAh की मैसिव बिग बैटरी इसको देखने को मिलेगा। एंड जो लीक्स आ रहा है उसके हिसाब से इसमें fast charging होगा, बट कि कितना वाट की fast charging होगी वो अभी कंफर्म नहीं है। तो मेरे हिसाब से आपको अप टू 25 वाट का fast charging देखने को मिलेगा Samsung Galaxy M thirty three five G में। एंड आपको टाइप सी का पोर्ट भी होगा, तो ये बड़ी अच्छी बात है। जितने बेसिक सेंसर होते हैं आपको सब मिल जाएगा, like under display fingerprint scanner, face unlock, proximity, geometric, gyroscope, light, compass, but आपको 3.5 पॉइंट फाइव एम एम जैक आपको नहीं मिलेंगे। ए, तो 3.5 पॉइंट फाइव एम जैक को छोड़कर जितने भी सेंसर हमको होते हैं आपको सब मिल जाएगा। मतलब सेंसर के मामले में कोई भी इशू नहीं आएगा Samsung Galaxy M thirty three five G में। अगर स्लॉट के बारे में बताऊँ तो आप एक्सपेंड कर पाओगे एंड हाइब्रिड होगा या डेडिकेटेड होगा ये अभी कंफर्म नहीं है, बट मेरे हिसाब से आपको डेडिकेटेड स्लिम स्लॉट के साथ ये फ़ोन इंडिया में देखने को मिलेगा। अगर आप बेस वेरिएंट के बारे में बताऊँ तो ये दो वेरिएंट पे इंडिया में लॉन्च होगा, एक होगा six G B one twenty eight G B और दूसरा होगा eight G B one twenty eight G B. And अगर pricing के बारे में बताऊँ तो मैं ये फ़ोन मेरे हिसाब से 20 से 25,000 के अंदर ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च होगा। एंड जो six G B one twenty eight G B होगा वो मेरे हिसाब से 23,000 में इंडिया में लॉन्च होगा। एंड जो eight G B one twenty eight G B है वो मेरे हिसाब से 25,000 के अंदर इंडिया में लॉन्च होगा। एंड ये फ़ोन जो लीक्स आ रहा है उसके मुताबिक last 10 days of February के अंदर ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च होगा। तो आपके Samsung Galaxy M thirty three five G के लिए वेट कर रहे थे, कौन में जोड़ बताना। और हाँ, वीडियो कैसी लगी कौन में जोड़ बताना। तो यही थी आज की वीडियो आपको Samsung Galaxy M thirty three five G. अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट से जोड़ करना और लाइक देकर मोटिवेट करना, ऐसे हेल्पफुल करना बनाते रहते। और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए मेरे चैनल का तो सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइबर का बटन है उसे प्रेस कीजिए और बेल आइकन को एनेबल कीजिए। फिर से मुलाकात होगी नए एक वीडियो पर। Thank you so much for watching this video. Stay safe, stay healthy.